Hello friends, welcome to Trade Secrets by Pratik. आज की वीडियो में हम मार्केट में कल कहाँ मोमेंटम आ सकता है, intraday के लिए हम कैसे ट्रेड कर सकते हैं, इस चीज़ को समझने की यहाँ पे कोशिश करेंगे। उसी के साथ साथ आज का ये वीडियो दो पार्ट में डिवाइडेड होगा, जिसमें हमने आज स्टूडेंट्स ग्रुप में कुछ ट्रेड्स को एग्जीक्यूट किया था, उसका लॉजिक क्या था उसको भी हम इसी वीडियो में समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहला ट्रेड जो हमने यहाँ पे एग्जीक्यूट किया था वो तो मॉर्निंग में ही आपके साथ भी कल यूट्यूब पे शेयर किया था कि अगर मार्केट 14,200 के नीचे आता है तो यहाँ पे गैप डाउन ओपनिंग के बाद हमें एक सेलिंग का प्रेशर देखने मिल सकता है। ये तो आपके साथ फ्री Telegram चैनल पे, यूट्यूब पे हर जगह शेयर किया हुआ था कल। बट आज का जो ट्रेड था बिल्कुल इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे हमने यहाँ पे एक अपसाइड का व्यू बनाया था। यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो कैंडल फॉर्मेशन स्टार्ट हुआ है ये दस बजकर पंद्रह मिनट का कैंडल फॉर्मेशन स्टार्ट हुआ है। बिल्कुल इसी पॉइंट पे स्टूडेंट ग्रुप पे एक अपसाइड का व्यू शेयर किया गया। यहाँ पे आप देख सकते हो स्टूडेंट ग्रुप में यहाँ पे दस बजकर सोलह मिनट पे यहाँ पे एक व्यू को शेयर किया गया था इस, जहाँ पे upside view in bank Nifty share किया गया था। यहाँ पे अगर हम इस चार्ट को भी देखें तो ये एक इम्पोर्टेंट सपोर्ट एरिया था जहाँ पे मार्केट टच होते साथ इवन दो यहाँ पे मार्केट फॉलिंग था उसके बाद भी यहाँ पे एक अपसाइड का व्यू शेयर किया गया और इसके तुरंत बाद हमें मार्केट में यहाँ पे बहुत ही प्यारा 100 प्लस पॉइंट का यहाँ पे बाउंस देखने मिला था इसी लेवल से। अब इस ट्रेड को एग्जीक्यूट क्यों किया गया था इसको समझने की यहाँ पे चार्ट पे कोशिश करते हैं। ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल जो निकल के आ रहा था इसको समझने के लिए यहाँ पे हमें बड़े टाइम फ्रेम में शिफ्ट होना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल यहाँ पे बना हुआ था मार्केट में, जहाँ पे मार्केट ने पिछली बार बहुत अच्छा बाउंस लिया था इसी लेवल से। तो ये एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था। यहाँ पे पीछे कंसोलिडेशन भी है, यहाँ पे मार्केट जब दोबारा इस लेवल पे आया तो यहाँ से ही मार्केट ने बाउंस लिया था। तो ये as a strong support act कर सकता है, ये हमने यहाँ पे आइडेंटिफाई कर लिया था। और जब मार्केट यहाँ पे नीचे आ रहा तो ऐसा नहीं है कि हमने जस्ट मार्केट यहाँ पे टच हुआ और हमने तुरंत यहाँ पे ट्रेड ले लिया। इसके पीछे एक और लॉजिक जो हमने देखा था उसका रीज़न ये था कि अगर आप पाँच मिनट का चार्ट यहाँ पे थोड़ा सही से खोल के देखोगे और यहाँ पे आप मार्केट में कभी भी मोमेंटम डायरेक्शनल नहीं आता है, मार्केट हमेशा स्विंग के फॉर्मेट में चलता है, ये बात तो सही है। बट यहाँ पे जब स्विंग ये क्रिएट हो रहा था मार्केट में तो उस टाइम पे मार्केट बहुत ज़्यादा ओवरसोल्ड टेरिटरी में आ चुका था। इस चीज़ को हम आरएसआई की वैल्यू से समझ सकते हैं। ये देखिए यहाँ जब मार्केट ने यहाँ पे ये पहला स्विंग क्रिएट किया उस टाइम पे यहाँ पे मार्केट में आरएसआई की वैल्यू पहुंच चुकी थी 14 के आसपास।
बट जब मार्केट दोबारा इस स्विंग को कट करके नीचे आ गया, एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल पे मार्केट आ चुका था और उस टाइम पे यहाँ पे आरएसआई ने अपने आप को अप साइड में शिफ्ट किया था, तो इसे आरएसआई का डाइवर्जन कहते हैं। तो यहाँ पे ये डाइवर्जन भी फॉर्म हो रहा था, इसलिए यहाँ पे एक छोटे से रिस्क के साथ वन इस टू थ्री फोर का टारगेट रख के यहाँ पे ट्रेड को इनिशिएट किया गया था। तो ये पहला ट्रेड था जो यहाँ से ऑलमोस्ट 150 पॉइंट्स तक का टारगेट हमें यहाँ पे देखने मिला था। अब मार्केट में हमने लाइव मार्केट में ही इसको एग्जीक्यूट किया था। दूसरा ट्रेड जब एग्जीक्यूट किया था वो nifty में किया गया था। जब nifty इस लेवल पे यहाँ पे रुका हुआ था तो यहाँ पे हमने मार्केट में वीकनेस को स्पॉट करते हुए बिल्कुल ग्यारह बजकर बीस मिनट पे ही अपडेट कर दिया था कि यहाँ से एक फॉल देखने मिल सकता है। यहाँ पे आप देख सकते हो, ये व्हाट्सएप ग्रुप पे स्टूडेंट्स के साथ शेयर किया था बिल्कुल इस कैंडल पे यहाँ पे कि यहाँ से मार्केट में एक वीकनेस आ सकती है। मार्केट में एक बहुत अच्छी वीकनेस हमें देखने मिली। मार्केट हमारे एक्सपेक्टेशंस के हिसाब से तुरंत नीचे भी आया, 60 पॉइंट का फॉल जब हो रहा था तब हमने ग्रुप पे अपडेट किया, ये फॉल टोटल 82 पॉइंट्स तक चला गया था। तो अब इस ट्रेड को क्यों इनिशिएट किया गया इसको भी समझने की यहाँ पे कोशिश करते हैं। मार्केट में आज के दिन हमें ये तो फिक्स था कि मार्केट एक सेलिंग ट्रेंड में है, तो जब मार्केट सेलिंग ट्रेंड में होता है तब मार्केट पहले बायर्स को ट्रैक करने की कोशिश करता है। तो आज के दिन मार्केट ने यहाँ पे क्या किया, मार्केट ने पहले यहाँ पे एक लेवल पे रेजिस्टेंस फॉर्म किया और जब मार्केट ने यहाँ पे एक लेवल पे रेजिस्टेंस फॉर्म किया और यहाँ पे हायर लोज के क्रिएशन के बाद मार्केट ने यहाँ पे ब्रेकआउट दिया। ब्रेकआउट भी बहुत स्ट्रॉन्ग कैंडल से दिया था, ये बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कैंडल थी। अब स्ट्रॉन्ग कैंडल के ब्रेकआउट के बाद यूजुअली अगर मार्केट में अपसाइड का मूव आना होता है तो ब्रेकआउट के बाद मार्केट ज़्यादा देर यहाँ पे होल्ड नहीं करता है अपने आप। यूजुअली ब्रेकआउट के बाद अगर मार्केट उसी लेवल को होल्ड कर रहा है तो बहुत हाई प्रोबेबिलिटी हो जाती है कि ये ब्रेकआउट फेल हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे फर्दर स्ट्रेंथ कंटिन्यूएशन हमें नहीं दिख रही है। तो जब भी ऐसी सिचुएशन मार्केट में आती है तो यहाँ पे लॉन्ग साइड में ट्रेड को इनिशिएट करना थोड़ा सा गलत हो जाता है। प्लस अगर हम इसी चीज़ को फिबोनाची के लेवल से समझने की कोशिश करें तो यहाँ पे फिबोनाची का जो आज का डे हाई और डे लो बना था ये अपने 60% लेवल के पास ही कंसोलिडेट हो रहा था। इस इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल को मार्केट क्रॉस नहीं कर पा रहा था। तो यहाँ पे इसी सब चीज़ों को कंसिडर करके एक डाउन साइड का व्यू बनाया गया था और उसका हमें बहुत अच्छा आउटपुट यहाँ देखने मिला था। ऑलमोस्ट इस लेवल से मार्केट में 80 पॉइंट्स तक का फॉल यहाँ पे आया है। तो ये सेकंड ट्रेड हमने मार्केट में, लाइव मार्केट में हमारे स्टूडेंट ग्रुप के साथ इनिशिएट किया था। अब थर्ड जो ट्रेड इनिशिएट किया था वो तो दोबारा banknifty में ही था।
banknifty में ये जो ट्रेड इनिशिएट किया गया था, ये बिल्कुल इस कैंडल पे इनिशिएट किया था अपसाइड का व्यू। इसको भी मैं दिखा देता हूँ एक मिनट। ये देखिए, यहाँ पे आपको दिखेगा कि जैसे ही मार्केट ने यहाँ पे एक नीचे के साइड का मूव दिया, तुरंत यहाँ पे एक इस कैंडल के हाई के ऊपर हमने एक अपसाइड का व्यू बनाया, जहाँ पे हमने 134 पॉइंट्स तक का, मतलब ये जो प्रीवियस रेजिस्टेंस था यहाँ तक का टारगेट को इनिशिएट किया था इस ट्रेड को। यहाँ पे मैंने पर्सनली पुट सेलिंग में प्रेफरेंस दिया था, बट ये बहुत deep in the money put थी, जिसका ऑलमोस्ट रेट उस टाइम पे चल रहा था 446 का, जहाँ पे मार्केट ने हमारा ये बिल्कुल 134 पॉइंट का एग्जैक्ट टारगेट क्लोजिंग के टाइम तक हमें दे दिया। जो पुट सेल की थी उसमें 114 पॉइंट्स का यहाँ पे टारगेट हमें अचीव हुआ। तो बेसिकली इस ट्रेड को भी इनिशिएट करने के पीछे जो लॉजिक था वो ये था कि मार्केट में आप देख सकते हो यहाँ से मार्केट नीचे आया, एक पुल बैक लेने के बाद मार्केट अपने एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल पे आया। ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल था जहाँ से मार्केट ने बहुत ही स्ट्रॉन्ग बाउंस लिया था। 100 प्लस पॉइंट का कोई भी बाउंस अगर किसी भी सपोर्ट लेवल से आता है तो वो as a strong support act होता है। तो जब दोबारा मार्केट इस लेवल को अप्रोच कर रहा है तो यहाँ पे मार्केट में अगर यही सेम सिचुएशन कुछ ऐसी होती कि मार्केट ऊपर गया है, यहाँ पे नीचे आने के बाद दोबारा यहाँ से सपोर्ट लेके एक छोटा सा स्विंग क्रिएट करके फिर अगर इसको ब्रेकडाउन कर, तब हम यहाँ पे इस ब्रेकडाउन को जेन्युइन कंसिडर करके यहाँ पे डाउन साइड के ट्रेड के लिए इंटरेस्टेड थे। बट मार्केट ने यहाँ पे ये जो यहाँ से सेलिंग आ रहा था इसको वन गो में कट कर दिया। तो ऐसे ब्रेकडाउन पे थोड़ा सा ट्रस्ट करना मुश्किल हो जाता है, क्योंकि मार्केट जब भी आप देखोगे अगर यहाँ से हमने फॉल को कंसिडर किया तो यहाँ से यहाँ तक 170 पॉइंट्स तक का फॉल वन वे आया है without any major pull back, किसी स्विंग का क्रिएशन नहीं हुआ है, कुछ नहीं हुआ है। तो यहाँ पे मार्केट एक लाइन में नीचे गिरना थोड़ा सा मुश्किल है। जो मार्केट का नेचर है उसके हिसाब से मार्केट को यहाँ पे थोड़ा सा रुकना चाहिए था, एक बाउंस लेके फिर दोबारा अगर नीचे का कंटिन्यू होता जर्नी तब यहाँ पे हो सकता था कि फर्दर डाउनफॉल देखने मिले। बट यहाँ पे ऐसा नहीं हुआ, मार्केट ने वन गो में एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट को ब्रेक कर दिया। तो यहाँ पे ये ब्रेकआउट फेल होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। तो इसी चीज़ को ध्यान रखते हुए हमने यहाँ पे एक ग्रीन कैंडल के ऊपर यहाँ पे एंट्री को इनिशिएट किया, इस कैंडल के ही नीचे के लेवल पे स्टॉप लॉस को रख के। और सेम टाइम पे आप दोबारा यहाँ पे आरएसआई देखोगे तो यहाँ पे प्राइस लोअर लो का फॉर्मेशन कर रहा है, सेम टाइम पे यहाँ पे आरएसआई हायर हाइज का फॉर्मेशन कर रहा है। तो ये भी एक फैक्टर था जो हमें यहाँ पे एक कॉन्फिडेंस दे रहा था कि यहाँ से अपसाइड का मूव आ सकता है। मार्केट में सेलिंग प्रेशर बहुत ज़्यादा होने की वजह से अपसाइड का मूव बहुत धीरे धीरे आया और यही चीज़ को कंसिडर करके हमने यहाँ पे पुट सेलिंग की थी।
तो आई होप आपको आज के जो ट्रेड्स इनिशिएट किए थे इसका लॉजिक समझ में आ गया। अब हम कल के मार्केट के ओवरव्यू की बात करेंगे। डेली चार्ट से हम यहाँ पे शुरुआत करेंगे। डेली चार्ट में banknifty में, अब banknifty यहाँ पे जो सिलसिला चल रहा था, एक रेड एक ग्रीन एक रेड एक ग्रीन कैंडल का, फाइनली यहाँ पे इस सेलिंग कैंडल के बाद मार्केट इस जोन के बाहर निकलते हुए दिख रहा है हमें। आज के कैंडल में 44,000 के नीचे मार्केट ने क्लोजिंग भी दे दिया है। अब यहाँ पे हमें जो प्रोबेबिलिटी है वो नीचे के साइड भी अभी काफ़ी सपोर्ट्स बने हुए हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे मल्टीपल टाइम्स मार्केट इस एरिया में सपोर्ट ले चुका है, तो यहाँ तक मार्केट तो आ सकता है, बट क्या मार्केट अभी तुरंत कल भी गैप डाउन वगैरह ओपन होकर तुरंत यहाँ तक आ जाएगा? इसकी प्रोबेबिलिटी बहुत कम है। क्यों? क्योंकि मार्केट ने, हम अगर आवरली टाइम फ्रेम में समझे, मार्केट ने यहाँ पे एक रेंज का फॉर्मेशन किया था और फाइनली इस रेंज का मार्केट ने ब्रेकडाउन दे दिया है, यहाँ पे नीचे क्लोजिंग दे दी है। तो अभी मार्केट में, मार्केट के नेचर के हिसाब से यहाँ पे फॉल आया, एक पुल बैक आ सकता है, ये लेवल्स को मार्केट दोबारा रिटेस्ट कर सकता है 44,200 के, और फिर हो सकता है कि फॉल दोबारा कंटिन्यू हो। तो मार्केट में अभी एक पुल बैक पेंडिंग है और वो पुल बैक जब आएगा मार्केट में तो यहाँ पे ये जो गैप क्रिएट हुआ है, हो सकता है ये गैप फिलिंग के लिए आ जाए। तो पहले मार्केट यहाँ पे ये गैप फिल कर सकता है और दोबारा फिर अपनी डाउन साइड की जर्नी कंटिन्यू कर सकता है। तो कल का दिन भी मार्केट में थोड़ी सी वोलेटिलिटी बनी रहेगी, बोथ साइड के मूव्स हमें देखने मिल सकते हैं। 15 मिनट के चार्ट में हम यहाँ पे ट्रेड को कैसे प्लान कर सकते हैं intraday के लिए, इसको समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे अब मार्केट ने एक यहाँ पे स्विंग क्रिएट कर दिया है, ये वाला। जब तक मार्केट इसके नीचे नहीं आता है तब तक हमें एग्रेसिव सेलिंग देखने नहीं मिलेगी अब दोबारा। और ऊपर के साइड मार्केट ने यहाँ पे ये रेजिस्टेंस क्रिएट किया हुआ है। तो अगर मार्केट कल फ्लैट या इस कैंडल के ही बीच में यहाँ पे कहीं पे ओपन होने के बाद थोड़ा सा हॉल्ट करके इस लेवल का ब्रेकआउट दे देता है तो ये गैप तक का टारगेट हमें यहाँ पे देखने मिल सकता है। पहला रेजिस्टेंस मार्केट गैप के इनिशियल पॉइंट पे करेगा और अगर इसको क्रॉस कर दे तो हो सकता है कि ये गैप फिल हो जाए। But as of now market में सेल ऑन राइज का मार्केट बना हुआ है, वीकनेस बनी हुई है। तो जब तक मार्केट इस जोन के वापस ऊपर तक यहाँ पे डेली बेसिस में जब तक क्लोजिंग नहीं देता है तब तक एग्रेसिव बाय करना थोड़ा सा रिस्की हो सकता है। तो यहाँ पे कम क्वांटिटी और स्ट्रिक्ट एसएल के साथ काम किया जा सकता है यहाँ पे इस टारगेट के लिए। 44,000 के ऊपर 44,150 से लेके 200 तक का टारगेट हमें यहाँ पे मिल सकता है intraday में। अगर मैं डाउन साइड की बात करूँ तो मार्केट ने यहाँ पे एक इस टाइप का चैनल फॉर्म किया है। अगर मार्केट इस चैनल के नीचे आ जाता है ओपनिंग के बाद, यहाँ पे ये जो तीन कैंडल बने इनका अगर लो कट कट कर देता है मार्केट यहाँ पे इन तीन कैंडल, तो हो सकता है कि दोबारा यहाँ से सेलिंग का प्रेशर देखने मिले और इस बार मार्केट इन लेवल पे भी नहीं रुकेगा। तो यहाँ से हमें एक और न्यू स्विंग लो देखने मिल सकता है। अगर हम nifty की बात करें तो compare to banknifty, nifty में यहाँ पे सेकंड हाफ में जो रिकवरी आई है वो बहुत अच्छी आई है, बट nifty में भी वही सीन है कि यहाँ पे अब ये जो 500 का लेवल है ये एज अ रेजिस्टेंस एक्ट कर सकता है और मार्केट में यहाँ पे ये जो गैप क्रिएट हुआ है मार्केट इसको फिल करने के बाद हो सकता है दोबारा अपनी डाउन साइड की जर्नी कंटिन्यू करे। तो मार्केट में अभी एग्रेसिव बाइंग का कोई सिनेरियो है नहीं, बट एग्रेसिव सेलिंग भी आपको पर्टिकुलर रेजिस्टेंस लेवल्स पे करनी चाहिए। अगर आप मिडल में कहीं पे भी एग्रेसिव सेल करोगे तो आपके एसएल हिट होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। तो मार्केट में लेवल्स का रिस्पेक्ट कीजिए, लेवल टू लेवल trading करोगे तो आपकी trading में बहुत अच्छा सुधार आएगा, आपके एसएल्स कम हिट होंगे, आपको आउटपुट जो trading से डिज़ायर है वो अच्छा मिलेगा। तो मार्केट में पेशेंस के साथ बैठिए, लेवल्स टू लेवल्स trading कीजिए।
आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। अगले वीडियो में मिलते हैं। Okay bye.